और यहाँ पे कुछ ही सेकेंड में मेरे क्याल से आधा मिनट भी नहीं हुआ धंक से और मुझे चार किल मिल जाती है बिलकुल फिरीकी तो भाई लो कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दी वेलकम और स्वागत है आपका एक बिरा न्यू पब जीदो मोबाईल गेमपले वीडियो में जिसमें तुम्हारे भाई को ब्रिच केम्प करके पिलने की कुर्सिस की जाती है ठीक है अब ऐसा भी नहीं कि भाईया वो पिल्टी रेरी बेस और यार आपको भी पता है मुझे भी पता है सापका चक्कर होगा या अब ये बेचारा बंदा मेरे ख्याल से सीधा जमीन में लेंड करता है और इसकी सीधा पिल्टी बनती है अब मुझे नहीं पता क्यूं लेकिन जब गेम सुरू हो रहा होता है न और बंदों पे भाईया ये कार 98 और सोडगन वगेरा होती है यार बहुत दर लगता है मतलब देखो स्टार्टिंग में हेलमेट वेस्ट के नाम पे कंदू कुछ नहीं होता और यार गलती से सर पे पढ़ गी अगर ये चीज़े तो सिधा पेटी बनते आपके टाइम नहीं लगने का क्यार यहाँ पे मुझे तीन कील ऐसी मिल चुके बिल्कुल हलवे में मजाक में ले चुकाओं में तीन कील और यहाँ पे बंदे एक दूसरे की बेटी बना रहे होते हैं तो यार जाना तो पड़ेगा मतलब बंदे आपस में लड़ रहे हैं हम कैसे न जाएं वहाँ पे अब यहाँ पे मेरी हेल्थ इतनी कम है ना यार ये होनी नी चाहिए मतलब वो जो बंदा पीछे से M16A4 चला रहा था मुझे नहीं पता कैसे उसकी गोलिया दर्वाजे के पीछे आने के बाद भी लगी ख्यार ये तो बगैर अपडेट के गलत सीन ते यार अपडेट आ चुका है तो हाँ गलत सीन चार गुना बढ़ेंगे अब ख्यार यहाँ पे दो-चार बंदे पेलने के बाद मैं देखता हूँ बाहर दो-तीन बोट लड़ रहे होते हैं तो यार दिक्कत किदार आ रही है मतलब फ्री की केड़ी और किल बढ़ रही है तो यार मना नहीं करना चीए बोट को कभी बस दिक्कत तभी होती है जब यार इंटन्स फाइट चल ली हो 14 बंदे तुम पे रस कर रहे है और उसके बाद आपको पीछे से आगे एक बोट गोलिया पिलता है बहुत दुख होता है उस टाइम कैर यहाँ पे जितने भी बोट होते मैं उन्हें पेल देता हूँ और यार नीचे से फुटी स्टेफ अगेर आ रहे हैं तो हाँ बंदे अंदर आने वाले होते हैं और यार मैं सही बता रहा हूँ यह मिल्टे रेरी आरा ना बहुत बड़ी गलती हो जाती है कभी-कभी तब जब दूसरी टीम में भाई यह कैमपर दोग भरे पड़े हूँ आज ही की बात है मैं यहाँ पे यह तीन सटोरी यह जो बिल्डिंग होती है यहाँ पे सारे बंदे पेलके वो जो बगल में क्या है यार वो बड़ी सी बिल्डिंग लेफ्ट साइट पे वहाँ जा रहा होता हूँ और मैं मजाकनी कर रहा पूरी सकॉड हाँ पूरी सकॉड जाड़ी में लेटी बड़ी होती है और मुझे मतलब नौग भी नहीं होता है यार मैं मेरी सीधाई बेटी बनती है वहाँ पे यार चार लोग घेर के पेलते हैं कैर यहाँ पे अपन लोग पे हेलमेट के नाम पे कद और यार यहाँ पर मुझे सनाइपिंग करने तक नहीं देते लोग मतलब यार ऐसी सस्ति सनाइपिंग है उसके उपर से ये लोग घर पे गुश चुके हैं अब कब आये पता नहीं भाई मैं तो मस्त था बिल्कुल हेट्सोट देनी की कोशिस कर रहा था जो की लगा नहीं उतने में पता चलता है कि भाई अपने ही बिल्डिंग में बंदे गुश चुके हैं तो इन दो बंदों को पेलता हूँ मुझे लगा था ये सामने वाले बंदे होंगे हाना लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता ये अलग टीम के बंदे होते हैं तो ये दो ही बंदे बाकी होते हैं इन दोनों की पेटी बन चुकी है लेकिन अब सामने से पूरी सुकॉड आ रही है हाँ पूरे चार बंदे आगे और इन लोगों को लगता है कि यार ये लोग थार्ड पार्टी करेंगे हाना लेकिन इने क्या पता यार मैं पहले ही पेटी बना चुका हूँ और मैं रेडी तयार बैठा था ये ये लोग आए और मैं इनकी पेटी बनाऊँ खेर एक बंदे को नोक कर दिया है तो यार उसे रिवाइफ दिने की कोशिज पक्का की जाएगी अब जब तक बंदे दूर से रस कर रहे हो ना गोलियां चला रहे हो कद्दू भी डरनी लगता लेकिन जब बंदे इतने पास आ जाए तो यार एक ही चीज़ होता है नेड पे नेड लेकिन मेरे ख्याल से इन लोगों पे नेड के नाम पे कद्दू भी कुछ नहीं है और इन पे बस समोक है जो कि ये सारे के सारे इस्तमाल कर चुके हैं अब देखो इन लोगों ने समोक बहुत खतरना किया होता है हना लेकिन यार यहां पे मैं हलवा बनाने तो बैठा नहीं हूँ बंदा रेंग के पीछे जा रहा होता है और मैं बोलतो यार ऐसा तो नहीं होगा भाईया आपकी पेटी ही बनेगी और मुझे नहीं पता क्यूं लेकिन हर बार बोडी सोट लग रहा है मतलब ठीक यार इस बार मैं समझ जातों कि भाई किस्मत इतनी तगड़ी नहीं चल ली है क्योंकि एक भी अभी तक गलती से हेट सोट नहीं लगा है तो यहाँ पे मैंने मेरे ख्याल से दो बंदे नो किये थे एक की तो पेटी बना दी लेकिन एक बंदे को बचा लिया गया समोक वगेरा करके हना और इनका एक बंदा ना हट से ज़्यादा पास आ चुका होता है मतलब इतना पास की पूछो मत पीछे आ चुका होता है वो अब ये बंदा किधर से फ्लैंक वगेरा पेल के यहाँ पे आया था लेकिन हाँ भाई खतरनाक फ्लैंक मारे थे बिलकुली लेकिन हमारे भाई देख लेते तो मैं धैड़ पैड नीचे जाता हूँ पेटी अभी नहीं बनी है भाई की लेकिन हाँ कुसिस जारी है पेटी बनाने की और एक बन्दा यहाँ नीचे भी बैठा पड़ा है तो यार इसे भी देखना है मतलब दिक्कत होती यार बन्दे बिलकुल पास आके दिवार पे चिपाक जाते हैं फिर पीग भी नहीं करते तो दिक्कते होती हैं और नेड़ भी नहीं है मिर पे खेर मैं नीचे जाके उसे पेलने की कुशिश करता हूँ बिलकुल अब यहाँ पे इस सकॉर्ट के तीन बंदों की पेटी बन गई है लेकिन वो बंदा अभी भी बाकी है जिसके मैं हेट सोट नहीं पेल पाया था हना अब मुझे भी पता है वो कहीं न कहीं आगे ठीपी पी या फिर साब बन के बैठा है मैं बोलता है अपने टीमेट को भाईया सतर्क रहके खेलो क्योंकि पेटी बन सकती है बंदा केंपिंग कर रहा होगा लेकिन हमारे भाई क्या करते हैं अब खुदी देखो मतलब बिल्कुल अन्दा लूट करने जाते हैं बिल्कुल अन्दा लूट अब मैं हमारे भाई से पूछता हूँ कि आखिर क्यूं मैंने बोला भी था यार एक बंदा है उधर उसके बाद भी ऐसी हरकत क्यूं की गई तो हमारे भाई कुछ ये बोलते है बहुत ही बड़िया भाई मतलब पहले गलत सीन करो उसके बाद जब मैं पूछू की क्यूं क्या गया तब भया अंग्रेजिया पेल दो ताकि मैं कदू कुछ ना समझ भाई बहुत ही बड़िया और ये बंदा मतलब साब भी बन रखा था और ठीपी भी ले रहा था भाई खतरनाक था ये बंदा मतलब भाई ये जो छोटी सी नकली दिवार थी इसके पीछे रेट के टीपी भी भी ले रहे थे हमारे भाई और साब तो बनी रखे थे क्यार यहाँ पे मिल्टी रेडी खाली हो चुका है मतलब यार साब का चकर मौत से टकर हूँ ही गए थे गलत सीन बंदे ने पेटी बनाई दी थी लेकिन हाँ मैं जाता हूँ गन हटा के भगता हूँ भाई उस बंदे को पेलने के लिए गन हटा के भगता हूँ और आखिरकार उसे टाइम पे पेल देता हूँ और रिवाई वगेरा भी कर देता हूँ खैर उसके बाद देखो कहां से कहा आना पड़ता है किल के लिए ठीके कहां मिल्टी रेरी मैप के नीचे कोने में उत्रा था और अब देखो कहां पर आ चुका हूँ जूर जाना पड़ रहा है वो भी क्यों क्योंकि फरेर चलिये और बाकी कहीं पे बंदे मुझे दिखे नहीं बिल्कुल यहां पे मैं पहले गंटो रुखता हूँ ठीके मैं इंतिजार करता हूँ कि यार बढ़िया टाइम आने पे पेलूँगा ठीके और उसके बाद जब पेलता हूँ कुछ भी नहीं उखाड़ पाता मैं मतलब यार अगर मैं सीधा आतई सप्रेव अगेरा देता न तो शायद एक बंदा नोक हो जाता ठीके आप गुशकी पेलना पड़ेगा और यहाँ पे हम दोनों अकेले बंदे नहीं है जो फलेर देख्या है ठीके मतलब फलेर चलती है ने भाई दूर दूर नजाने कहां कहां से बंदे आते हैं मतलब यार फलेर को कताई शादी का खाना बना रखाए कोई भी आके गुश जाएगा और मुँ मार के चल देगा यहाँ पे हम लोग विवाई करते तो अब क्या ही कर सकते हैं जितने बंदे आपन के लिए उतना ही बढ़िया क्योंकि उतनी ही जादा किल मिलेगी यह अपनी पेटी बन जाएगी खेर यहाँ पे मुझे पीछे भी देखना होता है क्योंकि देखो पीछे गाड़ी गई है और मैं नहीं चाता कि मैं आगे ठीपी पी ले रहा हूं और कोई पीछे से आके गोलियां पेल दे लेकिन यार आगे भी जाना पड़ेगा क्योंकि आगे बन्दे थे और वो लोग किधर जाते हैं हमें कद्दू भी नहीं पता तो देखो मैं गाड़ी उठाता हूं एक चकर लगा के वापी सिधर रहा जाता हूं और मुझे नहीं पता क्यों लेकिन मैं ये पेटियां चेक कर रहा हूता हूं हाना क्या पता गलती से कुछ खतरनाक लूट मिल जाए लेकिन यहाँ पे ये बंदे निहत्ते और नंगे ठीले होते तो हाँ कुछ भी नहीं मिलता बिल्कुल खैर यहाँ पे कुछ मिले न मिले तुम्हारा भाई रीहो टीवी पे पोको का गिवेवे कर रहा है तो हाँ यार वहाँ पे फॉलो करना मत भूलना डेली लाइफ स्ट्रीम होती है और आपको पोको जीतने का भी मौका मिल रहा है खैर यहाँ से मैं गाड़ी उठाता हूँ और आगे की तरफ बढ़ता हूँ दुबारा अब पहले मैं उसी जगाँ पे घंटो रुका पड़ा था कोई भी नहीं आया ठीके मैं यहाँ से हटके कहीं और जाता हूँ बढ़ी बंदे आ जाते हैं अब यहाँ पे मुझे अच्छे से पता है कि एक और बंदा जिन्दा होना चाहिए मतलब जिसे मैंने सप्रेव अगेरा दिया था वो यह तो नहीं था अगर था तो भाई यह बहुती ज़्यादा जल्दी चड़ गया है यहाँ पे मुझे नहीं पता कैसे और इनका यह बंदा फुल रफ्तार में भगने की कुशिस कर रहा होता है और वो तो बहुती अच्छा हो गया भाई मैं उपर चड़ जाता हू नहीं तो यार वो बंदा गायब हो जाता भाई वो नहीं आता इसे बचाने मतलब जितना तेज वो बंदा भगरा था ना भाई उतना तेज तो यार मैं फ्री का खाना मिलते वे भी नहीं भगता तो हाँ वो कद्दू भी नहीं आता इसे बचाने खैर जो भी हो इसकी पेटी बन गई उसकी पेटी बन गई अब एक गाड़ी भी आई थी अब वो गाड़ी वाले किदर गए पता नहीं भाई मतलब निकलना चातो मैं यासे जोन भाई भी आ रहे होते हैं और यार तयार हो जाओ क्योंकि बहुत ही जल्द सस्ता वाला ब्रि बैटिंग वेब साइट है मतलब इसकी मदद से आप कई सारे गेम्स जैसे कि भाया अब IPL आने वाला है तो इन सब पर बैट लगा सकते हो क्रिकेट फुटबॉल वालीबॉल हलवा बॉल सब बैट लगा सकते हो और अपनी प्रेडिक्शन स्किल्स के तुरू पैसे अन कर सक सकते हो साथ ही साथ इसमें कई सारे मिनी गेम्स देखने को मिल जाएंगे तो हाँ यार अगर आपको गेम्स खेल के पैसे कमाने तो आप यहां पे वो भी कर सकते हो और आपको मेरा प्रोमो कोड यूज करने पे 7000 रुपे तक का बोनस मिलेगा जो की कमेंट सेक्शन में दिय मिलना इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिलकुली टॉक में और उसी के साथ भामा गए हैं अपने सस्ते बिरिज केम्प पे और यहां पे ये लोग इस नदी किनारे कौन से नसे करने आये थे यार मेरे समझ के पार है मसलब यार कहीं पे भी फूक लो गत्ते नदी किनारे ही क्यों आना है खेर इनके तीन बंदों को मैं पेल देता हूँ एक को तो हैर पानी में पेल दिया अब एक ही बंदा वाकी है तो हाँ देड़ पैडरस करना पड़ेगा और यार पे कुछ ही सेकेंड में मेरे क्याल से आदा मिनट भी नहीं हुआ ढंक से और मुझे चार किल मिल जाती है बिलकुल फ्रीकी ठीक अब ये लोग क्या नसे करने आये थे बिरिज के किनारे यार मेरे समझ के पारे बिलकुल अब ये बिरिज कैम था भी की नहीं यार अब तो मैं ये भी नहीं समझ पा रहा हूँ मतलब एक बंदा पानी के नीचे ठीक है दो तीन बंदे भाईया इधर उधर अपनी मस्ती में ही गूम रहे हैं एक बंदा पीक करके खड़ाए मतलब जो भी था यार बहुत ही गलत था तो हाँ भाय लोग यार अगर आपने लाइक के बटन को नहीं पेला इस सस्ते बिरिज कैम के लिए तो यार यही टाइम है यही मौका है पेल के रख दो लाइक के बटन को नीला टैप कर दो बिलकुली और हाँ यार देखो अगर आप बिरिज कैम करते ही हो तो मतलब ऐसे करना की बंदों को पता नहीं बिरिज कैम पे मतलब यार देखो मुझे पता था तो मैं क्यों पार करूँगा बिरिज अगर आप दो चीज हो सकती है या तो मैं बहुत ही ज़्यादा सस्ते नसे में हूँ और मैं बोलता हूँ ऐसी कि तैसी ले चलो ब्रिच के पार गाड़ी लेकिन वैसा ज़्यादा तर बंदे करते नहीं तो हाँ अगर आप दिख जाते हो तो बंदे ब्रिच पार नहीं करेंगे और सिर्फ एक ही चीज होगी वो है टाइम वेस्ट मतलब वो वहां से नौक करेंगे आप यहां से नौक करेंगे वो भी पार नहीं करेंगे आप भी पार नहीं करोगे और बाद में वो घुम के बोट से चले जाएंगे तो हाँ यार देखो bridge camp एक अकेली ऐसी चीज है जिसमें यार camping चलती है बिल्कुल मतलब नहीं तो कोई मतलब नहीं है और देखो bridge camp का सब को पता होता है यार कि यार bridge है आगे तो हो सकता है camp हो तो हाँ बंदे चेक भी करते है वहीं अगर आप साब बने हो तो यार इतनी सारी जाड़िया है कौन-कौन कौनसी-कौनसी जाड़ी चेक करेगा इसलिए bridge camp में मेरे खयाल से camp करना बगेर अपने आपको दिखाए ठीक है क्योंकि यार सब को पता होता है कि भाई bridge camp करते हैं बंदे तो समल के जाना होता है लेकिन साब सू बनते हो तो यार वो तो गलत इसीने कता ही और उससे आपकी skill भी नहीं बढ़ते हैं मतलब bridge camp पे यार fight तो होती है कम से कम साब बने रहोगे यार कब कोई आएगा या ना आएगा किसको पता कैर उसी के साथ रोजोकी पहाडी के बाद मैं इधर पे आ जाता हूँ और आगे बंदे होते हैं और यहां पे पहुंचने में ना मैं बहुत देर कर देता हूँ मतलब देखो आगे गाड़ी जली पड़ी है बिल्कुल दुआ दुआ आग लग रखिये कता ही बंदा ओपन में भगरा था मतलब 200 काड लड़ चुकी है पेटी पूटी बन चुकी है तो यार जो भी बंदे बचे कुछे हैं उन्हें पेल के काम चलाना होगा और वहाँ पे डिरॉप अगेरा भी हुआ है तो हाँ यार बंदे गए होंगे बिल्कुल चौड में डिरॉप लूटने और पेटी बन वाली उन्होंने अपनी जो भी हो यहाँ पे पता चलता है कि पीछे गरो की साइड ये जो महंगे बिल्डिंग होती है वहाँ से एक बंदा बक्के ये जो सस्ता सैख है उसमें घुश चुका है तो करना क्या यार मैं सकूप खोलता हूँ और खड़ा हो जाता हूँ कि भाई बंदा कोई भगेगा और मैं उसके हेट्सोट चिपकाऊंगा जो की बिल्कुल भी नहीं होगा याँ पे और यार इस मैच में नजाने क्या ही सीन चल ले मतलब मेरे ख्याल से मैंने एक भी गलती से हेट्सोट नी पेला तो हाँ यार किसमत चल नहीं रहे हैं इसलिए हेट्सोट भी ने लगे रहे हैं खेर उस बंदे को एक बोडी सोट पेलता हूँ और वो जोर में नहीं है मेरे ख्याल से तो वो भी भगता है वहाँ से और बोडी सोट हेट सोट तो बहुत दूर की बाते भाई सप्रे की एक भी गोली नहीं लगती बचके भग जाता है वो अब आपको मैच के end में कोई बंदा VSS से पेले ना यार समझ जाओ वो खतरनाक बंदा है बिल्कुल मतलब VSS पूरे गेम भर चलाने के लिए जिगराची होता है यार मेरे से तो शायद ही ऐसा कभी हो पाएगा मतलब यार गोली इतने नीचे जाती है क्या ही बताऊं मतलब अगर आपको किसी बंदे के सर पे पेलना है ना गोली VSS की तो आपको बादलों में एम रखना होगा सको बादलों में खुलना पड़ेगा ठीक है यार जादा होगे लेकिन हाय यार गोलिया गंदा ही गिरती है बिल्कुल तो दिखकत हो जाती है यार बंदे पेलने मे खेर यहाँ पे दिख जाता है बंदा तो पेलते ही से जरा और हमारे भाई VSS तो बहुती तगड़ा चला लेते लेकिन यार नेट पे बाई चूक खा जाते हैं मतलब बंदा अपनी ही चौड में ओपन में आ रहा है बिल्कुल और पीग भी नहीं कर रहा है सीधा नेट फेकने की कोशिज खैर उसको नो कर दिया अब इसके जो भी बंदे बचे हैं उनकी बारी है अब यहाँ पे मेरा AWM उठाना सफल हो जाता है मतलब देखो बोडी सोट पे बोडी सोट लगे थे पूरे गेम में आखिर में आके दो बंदों को AWM से ठिला दिया तो यार इससे जादा चाहिए नहीं मुझे कुछ आज के लिए इतना ही बड़िया है मेरे लिए और इसी के साथ पीछे जो सकॉर्ड बैठी होती है वो भी खतम हो चुकी है अब एक ही बंदा बाकी है और यार इस बंदे से जादा चौड ना शायद ही किसी में होगी मतलब ये भाई अपनी चौड में होते देखो यार क्या खतरनाक बंदा होता ये देखो आप बिल्कुल और यार वो जो पिचर थी ना जिसमें भाई हां गाड़िया उड़ती रहती है बंदे उड़ते रहते हैं वह पास्ट इन फ्यूचर अगर उस पिचर में अगली पिचर में इस बंदे को नहीं लिया तो मैं नहीं देख रहा भाई मतलब कैसे नहीं ले सकता कोई से बंदा आता है दूर से भाई गाड़ी उड़ा देता है गाड़ी से कूच जाता है और अपनी ही चौड में भाई गोलियां चराएं लगते हैं मतलब जितने भी मैच मैंने खेले हैं मेरे ख्याल से ये शायद पहला या दूसरा ऐसा मैच होगा शायद जिसमें आखरी बंदा सांपनी बना या कहीं केमपनी कर रहा है अपनी ही चौड में गाड़ी भगा रहा है भाई मतलब यार इस बंदे के लिए एक लाइक तो बनता है यार तो हाँ जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करना मतलब जैसे ये बंदा गाड़ी को पेल के चला रहा था नहीं आप लाइक के बिटन को पेल दो कताई नीला टैप कर दो और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार सबस्क्राइब करना मत भूलना क्योंकि ये गलत सीन ये गलत नसे ये सस्ती कमेंटरी तुम्हारा भाई करता रहता है तो सब्सक्राइब करना मत भूलना तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते 1XBET 1XBET को चैर्ण करना मत भूलना यार उसकी लिंक डिस्क्रिप्सन में नहीं कमेंट सेक्षन में होगी बिल्कुल टॉप में हर बार डिस्क्रिप्सन क्यों बोलता हूँ तो कल मिलते हैं भाई लोग यार बाई बाई झाल झाल